Good morning friend. Today is 23rd January. We will discuss an editorial from the Hindu and its vocab. आज का एडिटोरियल है फ्रॉम फियर टू होप, यानी कि डर से आशा की ओर। क्या? डर से आशा की ओर। ये पूरा का पूरा एडिटोरियल जो लिखा हुआ है राम टेम्पल के ऊपर लिखा हुआ है, जो कल भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी उसके ऊपर लिखा हुआ है पूरा एडिटोरियल। और इसके क्या-क्या पॉलिटिकल फ़ायदे हो सकते हैं किन-किन पार्टियों को, इसमें भी जिक्र है इस चीज़ का। और यहाँ पे जो हाईलाइटेड वर्ड दिखाई दे रहे हैं और इम्पोर्टेंट है वो मैंने सब यहाँ पे नोट कर रखे हैं, हाईलाइट कर रखे हैं और इनको मैं एक्सप्लेन करूँगा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। और ये सारे बुक है, आप इसे ज़रूर पढ़िए। साथ ही साथ एम टी एस के कुछ क्वेश्चन भी ले रखे हैं, वो भी मैं सॉल्व करने वाला हूँ, ठीक है। और पीडीएफ चाहिए तो वो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, जिसका लिंक मैंने नीचे प्रोवाइड आपको करा दिया है, ठीक है। बस आपको कंसिस्टेंसी के साथ 20-25 मिनट देने हैं, उसी में आपका ये सब कुछ हो जाएगा। पहला वर्ड है हील। हील का मतलब ठीक करना होता है, घाव भरना होता है, प्रोवाइड है क्योर, ठीक है, क्योर प्रोवाइड कराना। मेक हेल्दी यानी किसी को ठीक करना। हारमोनी का मतलब तालमेल होता है, सामंजस्य, कंकॉर्ड जिसको हम बोलते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है और रिपीटेड भी है। प्रोपोनेंट का मतलब समर्थक होता है, तरफदार इसको बोल सकते हैं, एडवोकेट, एडवोकेट बोल सकते हो, एक्सपोनेंट भी बोल सकते हो, ये सब इसी के ही सिनोनिम है। इनहेरिटेंस का मतलब बपौती होता है, यानी कि जो चीज़ हमें पेरेंट्स से हमें मिलती है, ठीक है, उसको बोलते हैं वंशानुक्रम या हेरिटेज भी बोल सकते हैं, ठीक। एग्जॉर्ट काफ़ी अच्छा वर्ड है, दबाव डालने के सेंस में आता है या समझाने के सेंस में आता है, ठीक है। दबाव डालना, प्रेरित करना इस पर, और एनकरेज स्पेशली बाय चीयर्स, ठीक है, ये स्पेशली बाय चीयर्स कोई ज़रूरत नहीं है, हालांकि इस पर काफ़ी है। और ध्यान रखना इस पर के साथ प्रपोजिशन ऑन आती है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर सकते हो, ठीक है, और थोड़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है तो शेयर कर देना। इतना कर दीजिए, मेरा मोटिवेशन बना रहेगा और मैं आपको इस तरह से डेली बेसिस पे चीज़ें प्रोवाइड कराता रहूँगा। नेक्स्ट वर्ड है कंसेप्शन, कल्पना, अवधारणा, यानी कि creation of something in mind, innovation, यानी कि माइंड में कुछ चीज़ क्रिएट करना, उसी के अकॉर्डिंग काम करना। फिर ऑब्सेशन, ये भी अच्छा वर्ड है, रिपीटेड भी है, ठीक है। धुन कह सकते हैं, जुनून होता है, कंपल्सन, इरेशनल मोटिव, यानी कि अंदर जो फीलिंग चलती है ना उसके अकॉर्डिंग काम करना, वो जुनून कहलाता है। जैसे आपके अंदर जुनून, ऑब्सेशन है जॉब के लिए, ठीक है। हैंड ओवर का मतलब देना होता है, सौंपना होता है, डिलीवर, रेंडर जिसको हम बोल सकते हैं, और दोनों ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। हैंड ओवर भी ये फ्रेजल वर्ब है और ये आपकी वर्ब है दोनों। नेक्स्ट है अनएम्बिगुअस, यानी कि देखो अगर मैं अन हटा दूं यहाँ से थोड़ी देर के लिए तो एम्बिगुअस बहुत रिपीटेड वर्ड है, और एम्बिगुअस का मतलब होता है किसी भी चीज़ में कन्फ्यूजन होना, ठीक है। जैसे मैं कहूँ एक वर्ड है इसके दो मीनिंग निकलते तो कन्फ्यूजिंग रहता है, तो वैसे वो एम्बिगुअस हो गया। और अन लगा दूंगा तो क्या होगा, स्पष्ट एकदम क्लियर। अनइक्विवोकल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ध्यान रखना। अन लगने से ऐसा लगता है हमें कि ये नेगेटिव सेंस में जाएगा, ठीक है, बट मैं आपको बता दूं इसका मतलब भी स्पष्ट होता है, ये इक्विवोकल, ये तो बहुत रिपीटेड वर्ड है, तो आप ध्यान रखें, कंफ्यूज करता है, जैसे कि ये है। ट्रायम्फलिज्म, ट्रायम्फलिज्म का मतलब होता है विजयवादी। एक आपका अप्रोच, एक नज़रिया, आपकी फीलिंग ऐसी हो जो जीतने वाली हो, सुपीरियरिटी वाली हो, उसे हम ट्रायम्फे ट्रायम्फलिज्म बोलते हैं। ग्रीवांस का मतलब शिकायत होता है, कष्ट, ग्रज स्कोर जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है ये भी क्योंकि रिपीटेड है। रिकन्सिलिएशन, ये भी रिपीटेड है। रिकन्सिलिएशन का मतलब मेल मिलाप करना। जैसे मान लीजिए झगड़ा हो गया किसी दो पार्टी के अंदर, हाँ, तो उसमें क्या कहते हैं, आप जाके पंच के रूप में जाइए और समझा दीजिए, है ना, मेल मिलाप करा दीजिए, समाधान कर दीजिए, बैलेंसिंग कर दीजिए, ये सब रिकन्सिलिएशन के फॉर्म में आते हैं, ठीक है। ये बारह वर्ड थे, बारह में से अगर आप आसान भी हैं आज के, ठीक है, बारह में से अगर मैं मान के चलता हूँ दस अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी स्टडी है, ध्यान रखना, ठीक है, इतना ही कर लीजिए, काफ़ी है। अब चलते हैं हम क्विज पे। आपके जो एसएससी के क्वेश्चन है ना एमटीएस के, उनको सॉल्व करते हैं। पहला ईडीएम है अ बेकर डजन, ठीक है। बेकर डजन का मतलब क्या होता है सुनिए, देखिए आपको ऐसे याद रखना है, डजन का मतलब बारह होता है, आ और जोड़ दिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया तेरह, यानी कि जो तेरह का सेट हो या तेरह का ग्रुप हो उसे हम बोलते हैं अ बेकर डजन। तो a group of twelve bakery items, group of twelve नहीं, ये एक ही है इसमें थर्ड नंबर, तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको याद रखना है। इसमें हमें फाइंड करना है error, select the option that contain an error, ठीक है। अच्छा, इसमें अंडरलाइन पार्ट, अच्छा अंडरलाइन तो हो नहीं पाएगा, कोई दिक्कत नहीं, देख लेते हैं। दे हैड टू बेडरूम्स, उनके पास दो बेडरूम हैं, among them one for girl and one for boys, एक लड़के के लिए एक लड़की के लिए। देखो मैं आपको बता दूं, इसमें सीधा सीधा मालूम पड़ रहा है, जब भी दो लोगों की बात आए और दो लोगों के बीच में कोई चीज़ शेयर करने वाली बात आए तो इसमें हम बिटवीन लगाते हैं, ये तो पता ही है। अगर मोर देन टू हो, तीन हो, चार हो, कितने भी हो सकते हैं, तो उसके लिए अमंग लगाते हैं, ठीक है। बात की ये दे हैड टू बेडरूम्स, उनके पास दो बेडरूम थे, स्पष्ट बोल दिया इन्होंने, और एक लड़की के लिए और एक लड़कों के लिए। तो बेडरूम के यानी कि इसके साथ दो के साथ हमेशा अमंग नहीं बिटवीन का यूज़ करना चाहिए। एरर इस वाले पार्ट में है तो अमंग देख लें, ये, ये थर्ड नंबर में ही आपको क्या हो जाएगा, एरर हो जाएगा, यानी perfect answer third number. Incorrectly spelling देखनी है भाई, क्या कौन सी है। एडॉप्ट का मतलब होता है किसी चीज़ को ग्रहण करना, एडवर्टाइजमेंट ऐड देना होता है, कंटेनमेंट, ये स्पेलिंग गलत है, देखिए देखिए कि इसकी स्पेलिंग यहाँ पे आई आना चाहिए था, contain C O N T A I N, content, contentment होता है, ये कंटेनमेंट ये ऐसा बोला होगा, ठीक है, लेकिन फिलहाल ये गलत है स्पेलिंग, इसका कोई मीनिंग नहीं होता है। कंटेनर ये ठीक है, यानी किसी वस्तु में रखनी, किसी चीज़ में रखी जाने वाली चीज़, जैसे मान लीजिए बॉक्स है, ये भी कंटेनर के रूप में आ गया ना, तो वो सब। और ये स्पेलिंग गलत है तो इसी पे क्या करना है, हमें हाईलाइट करना है फिलहाल। ये देखिए, ये हटा देता हूँ, हम्म।
ठीक है, एरर ये वाला गलत है आपका है, मतलब स्पेलिंग गलत है ये। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, एंटोनिम फाइंड करना है विलोम शब्द, यानी कि विजडम। विजडम का मतलब चतुर, चालाक, समझदार होता है, तो स्टूपिडिटी इसका एंटोनिम हो सकता है। एक्सपीरियंस तो नहीं हो जाएगा, मॉडेस्टी ये भी नहीं हो जाएगा, इंटेलिजेंस ये भी नहीं होगा, तो यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही क्या है आपका परफेक्ट आंसर है। और तो क्वेश्चन है नहीं, ये चार क्वेश्चन थे, चार में से मुझे लगता है चारों आपने कर दिए होंगे, ठीक है। और ज़रूर बताइए मुझे कमेंट में कि ये क्वेश्चंस या ये सेशन की अगर मैं बात करूँ सबसे पहले तो ये सेशन कैसा लग रहा है, ठीक है, आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। दूसरा, इनके जो क्वेश्चंस मैंने अभी कराए हैं ये कम्युनिटी में भी मैं डालूंगा, वहाँ आप सॉल्व कीजिए, लोगों को शेयर कीजिए, इतना तो कर दीजिए, इतना तो बनता है, क्योंकि English is a tool, English एक टूल ही तो अगर मैं देखूँ यहाँ पे इंग्लिश एक टूल की भांति है और इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। You will amuse, आपको आनंद मिलेगा क्रिएटिविटी के साथ और क्रिएटिविटी के साथ, ठीक है। अब चलते हैं हम सीधा सीधा एडिटोरियल पे। एडिटोरियल कह रहा है फ्रॉम फियर टू होप, यानी कि जहाँ डर था अब क्या हो गई, आ, डर से आशा की ओर। क्या है, डर से आशा की ओर। The Ram temple must help in, Ram temple को हेल्प करनी चाहिए इन हीलिंग, ठीक करने में, सुधारने में, घाव भरने में या घाव भरने में, एंड क्रिएटिंग हार्मनी, और कैसी क्या करना चाहिए, तालमेल बिठाना चाहिए, क्रिएट करना चाहिए तालमेल को, क्योंकि आपने देखा है बाबरी मस्जिद का केस था तो उसमें ये झगड़ा चल रहा था, तो अब क्या हो गया, राम टेम्पल बन गया, ठीक है। अब इस टेम्पल को क्या करना चाहिए, हार्मनी बिठाना चाहिए लोगों के अंदर, समाज के अंदर, ठीक है। इस पे लिखा हो पूरा एडिटोरियल, हम लोग इसे डिस्कस करने वाले हैं clause by clause, sentence by sentence, ठीक है। पहला है the opening of the Ram temple in Ayodhya, Ayodhya के अंदर जो ओपनिंग हो रही है, ठीक है, इज अ शार्प टर्न, एक बहुत तेज टर्न है, मुड़ाव है, ठीक है, इन कोर्स ऑफ नेशन, ठीक है। अगर हम कोर्स के, देश के नेशन के तौर पे देखें, देश के तौर पे देखें तो ये देश के अंदर बहुत बड़ा चेंज आने वाला है, इसे बदलाव आने वाला है, ठीक है, राम टेम्पल के ओपनिंग होने से या बनने से। क्लियर है। अब ये दूसरा सेंटेंस देखिए क्या कहता है, the centre role of state, की स्टेट है ना, राज्य का मुख्य रोल, ठीक है, वो क्या है, इन द रिचुअल्स, रिचुअल का मतलब होता है इनकी जो प्रथाएं हैं है ना, वो सब एसोसिएटेड विद द इनॉग्रेशन, सब रिचुअल्स जो है एसोसिएटेड है, जुड़े हुए इनॉग्रेशन से, किसी चीज़ का इनॉग्रेशन करना, शुभारंभ करना, ठीक है, ऑफ द टेम्पल, किस चीज़ का, यहाँ पे सारी चीज़ें जो जुड़ी हुई हैं, सेंट्रल की मुख्य बात है वो टेम्पल के इनॉग्रेशन से है। इज बीइंग सेलिब्रेटेड, जो सेलिब्रेट की जा रही है बाय द प्रोपोनेंट, प्रोपोनेंट का मतलब जो समर्थक लोग होते हैं, ठीक है, उनके द्वारा, ऑफ द टेम्पल यानी राम मंदिर के टेम्पल के जितने भी समर्थक हैं उनके द्वारा इनॉग्रेशन को सेलिब्रेट किया जा रहा है, बट रिचुअल के साथ, मतलब जितनी भी हमारी परंपराएं, रिचुअल का मतलब परंपरा से है, ठीक है, जो परंपराएं धार्मिक रीति रिवाज हैं बोल सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग है। उसका मुख्य क्या है, ये केंद्र है। वाइल इट्स अपोनेंट, जबकि इसके जो क्या होना है विपक्षी हैं, फियर, उनको डर लगता है। ध्यान रखना है ये आपका सब्जेक्ट है तो इसकी मेन वो भी है, इसीलिए ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल है। इट इज़ द बिगनिंग, कि उनको लगता है ये शुरुआत हुई है ऑफ द डेंजर स्लाइड की, कि यहाँ से जितने भी विपक्ष पार्टी वाले लोग हैं उनको लग रहा है कि अब डेंजरस स्लाइड की क्या हो गई है, शुरुआत हो चुकी है। क्लियर है? अच्छा, इसे मैं हटा देता हूँ। अब मैं नेक्स्ट सेंटेंस ले जाता हूँ। इन्होंने क्या बोला है आगे वाले सेंटेंस में, the inauguration of the temple marks a definitive milestone, की जो इनॉग्रेशन हुआ है, शुभारंभ हुआ है, ठीक है, टेम्पल का, ये मार्क करता है, निशान लगाता है, चिन्हित करता है कि डेफिनेटिव माइलस्टोन एक बड़ी कामयाबी है, ठीक है, मील का पत्थर है, ठीक है, ये तो बात निसंदेह है, यानी कि इनॉग्रेशन जो हुआ राम टेम्पल का, ये मील का पत्थर है, माइलस्टोन का मतलब मील का पत्थर। If not comprehensive victory for the vision of the BJP and prime minister Narendra Modi. देखिए, if not a comprehensive victory, अगर ये व्यापक, कॉम्प्रिहेंसिव मतलब अंडरस्टैंडिंग वाली होती है ना, व्यापक फॉर्म में विक्ट्री नहीं है, तो for the vision for the BJP, BJP की जो विजन था पहले तो यही था कि राम मंदिर बनवाना है, तो उन्होंने बना दिया, और पहले तक कश्मीर से वहाँ पे आर्टिकल नंबर 370 को हटाना है, वो भी उन्होंने कर दिया, ठीक है। ध्यान देना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये उनका कॉम्प्रिहेंसिव विक्ट्री नहीं माने तो क्या माने, ये कहना चाह रहे हैं कि बिल्कुल जो उन्होंने सोचा वो उन्होंने कर दिया, लेकिन जो विपक्ष पार्टी वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि अब डेंजरस स्लाइड की स्टार्टिंग होने वाली है, ठीक है। पता नहीं कैसे बोलते हैं, समझ नहीं आ रही, जो भी है फिलहाल हम तो सेंटेंस देख रहे हैं। Mister Modi said, mister Modi ji ने कहा, it was the beginning of a new era, ये जो शुरुआत है एक नए युग की, ईयर, इरा का मतलब होता है युग, ठीक है, in the history of the country, कि हमारे इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि नया इरा शुरू हुआ है। An era that will last for centuries, और एक इरा जो चलता है ना वो सेंचुरियों तक चलता है, सेंचुरी मतलब शताब्दी तक, कई सौ साल तक चलता है, ये कहना चाह रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं, जाहिर सी बात है कि अब की बार सरकार आने वाली है। क्लियर, ऐसा उनका मानना है। फिलहाल तो देखते हैं क्या होता है। He called for, called for का मतलब होता है किसी चीज़ की डिमांड करना या मांगना। उन्होंने डिमांड की humility, humility alongside the celebration of the victory and invoke the universality of spirit of Ram that encompasses of humanity. इन्होंने ह्यूमिलिटी की बात करी थी। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है एक तरीके से हम्बलनेस। क्या होता है? हम्बलनेस, मानवता, विनम्रता, ये सारे मीनिंग इसी के हैं, ठीक है। अलॉन्ग साइड, इसके साथ ही साथ सेलिब्रेशन किया और विक्ट्री का, ठीक है। इन्वोक्ड मतलब आह्वान किया, यूनिवर्सलिटी मतलब चारों तरफ, यूनिवर्सल से संबंधित, ठीक है। स्पिरिट, स्पिरिट मतलब उत्साह ऑफ राम, कि चारों तरफ क्या है, उत्साह है राम का कि राम मंदिर बनना है। एंड कंपासेस ऑफ ह्यूमैनिटी, और इसके साथ सब जुड़े हुए हैं, ह्यूमैनिटी मानवता जुड़ी हुई है, क्योंकि राम भगवान जो है एक तरीके से मानवता के प्रतीक हैं वो, और उत्तम पुरुष उन्हें बोला जाता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि मानवता तो आने वाली है, ये बहुत अच्छी बात है। आगे देखिए, portraying the temple as a link between India's rich culture heritage and ambitious of the fortune across the various region and communities for the country. यहाँ तक देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया था बिटवीन का, कि बिटवीन जो आता है दो चीज़ों में आता है, कि पोर्ट्रे, अब ध्यान देना इस वाले सेंटेंस में कि यहाँ बिटवीन आया है। पोर्ट्रे का मतलब किसी चीज़ का निर्माण करना, किसी चीज़ को बनाना, चाहे इमेजिनेशन फॉर्म में हो या कैसे भी हो, ठीक है। Portraying of the temple as a link, ये लिंक है बिटवीन इंडियाज रिच कल्चर, कि इंडिया के अंदर बहुत अच्छा कल्चर है, रिच कल्चर है, ठीक है। इनहेरिटेंस एंड एम्बिशियस, अब ध्यान देना, देखो कल्चर इनहेरिटेंस जो हमें पहले से मिला हुआ है, एम्बिशियस हम महत्वाकांक्षा करते हैं, उम्मीद करते हैं या इच्छा रखते हैं फॉर द फ्यूचर में, कि फ्यूचर में भी ये कैसे होगा, इंडिया का जो कल्चर है बहुत रिच रहेगा। अक्रॉस द वेरियस रीजन, किसकी तरफ, वेरियस मतलब अनेकों जो रीजन्स हैं, ठीक है, उसमें यानी कि हमारे क्षेत्र में बहुत अलग अलग क्षेत्र है, तो सब में जो हम कल्चर से रिच हैं और वो कैसा रहेगा फ्यूचर में, बेटर रहेगा। And communities of the country, और हमारे यहाँ की जितनी भी कम्युनिटी है, चाहे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, सब में सब में क्या होगा, अच्छा होने वाला। मिस्टर मोदी एग्जॉर्टेड, उन्होंने बताया या समझाया या दबाव डाला या कोशिश की समझाने की, कुछ भी बोल सकते हो आप। एग्जॉर्ट का मतलब फेलो सिटीजनशिप, जो उनके साथ के सिटीजनशिप हैं सब लोग, to think big and work purpose purposefully for progress. उन्होंने सो कहा कि बड़ा सोचिए और पर्पजफुली फॉर प्रोग्रेस, और पर्पज यानी एक उद्देश्य से काम करते रहिए तो सब कुछ संभव है। क्लियर। आगे देखिए इन्होंने क्या बोला, मैं सेंटेंस को हाईलाइट कर देता हूँ, ये वाला सेंटेंस एक पैराग्राफ पूरा हो जाएगा, बहुत छोटा सा है। राम राज्य हैज़ हैड मल्टीपल मीनिंग्स, कि राम राज्य के बहुत मल्टीपल मीनिंग होते हैं, बहुत सारे मीनिंग होते हैं। The temple in Ayodhya must inspire, promote the conception of polity and determine not by an obsession with the past. यहाँ तक देखिए पहले, देखिए यहाँ से देखिए पहले कि राम राज्य हैज़ मल्टीपल मीनिंग, बहुत सारे मीनिंग होते हैं। Temple in Ayodhya must inspire, कि जो अयोध्या में टेम्पल है राम जी का या भगवान राम का, ठीक है, इंस्पायर मतलब उससे हम प्रेरित होना चाहिए, प्रमोट होना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। कंसेप्शन मतलब जो धारणा है, कल्पना है, पॉलिटी की, राजतंत्र की, determined not by an obsession, कि हमें एक ऑब्सेशन नहीं होना चाहिए, गलत जुनून नहीं होना चाहिए गलत फॉर्म में कि मैं ही सब कुछ करूँगा, विद द पास्ट, जैसे पास्ट में हुआ करता था। बट बाय एन एप्रिसिएशन, हमें अप्रिसिएशन देना चाहिए हमें। अप्रिसिएशन का मीनिंग होता है दूसरे की तारीफ़ करना। क्या होता है? दूसरे की तारीफ़ करना। Of the difficulties of the present की डिफ़िकल्टीज ऑफ द प्रेजेंट की जो प्रेजेंट की डिफ़िकल्टीज है एंड चैलेंजेज है and opportunity of the future की उसका अप्रिसिएशन करना चाहिए। अगर आ रहे हैं तो आने दो, हम क्या करेंगे, सामना करेंगे। अगर कोई डिफ़िकल्टी है, ठीक है, चैलेंजेज है तो हम उनका क्या करेंगे, सामना करेंगे। लेकिन पहले क्या होता था, ऑब्सेशन था कि राजतंत्र मेरा ही होना चाहिए, जैसा हम कर रहे हैं वैसा होना चाहिए, ठीक है, वो गलत है, ये कहा उन्होंने। ये एक व्यवस्था है और सही सुचारू रूप से चलनी चाहिए, ठीक है। देखिए प्राइम मिनिस्टर आल्सो नोटेड, उन्होंने ये भी नोट किया the fact that temple was facilitated by judicial decision, कि उन्होंने ये भी बताया कि जो टेम्पल जो बना हुआ है वो जुडिशियली यानी कि न्यायिक व्यवस्था के अनुरूप बना हुआ है, जैसे जैसे वहाँ से ऑर्डर थे सुप्रीम कोर्ट के उसके अकॉर्डिंग ही उन्होंने बनाया है। Supreme court verdict that hand over, supreme court का जो वर्डिक्ट था, डिसीजन था, हैंड ओवर किया the dispute land in Ayodhya to the Hindu petitioner had also unambiguously noted that demolition of Babri Masjid on six December 6, 1992 by the Kar Sevakar was a serious demo-, uh, violation of the law. कि इन्होंने बोला गया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट है हैंडओवर किया डिस्प्यूटेड लैंड थी अयोध्या के अंदर हिंदू पिटिशनर को, जिन्होंने क्या डाली थी, याचिका डाली थी, हैड आल्सो अनएम्बिगुअस, अनएम्बिगुअस का मतलब स्पष्ट है, नोटेड, स्पष्ट तौर पर नोट किया कि demolish of the Babri Masjid on December 6 1992 by the Kar Sevakar, Kar Sevakar के द्वारा ये डि-, अ, डिमोलिश किया गया था, तोड़ी गई थी बाबरी मस्जिद, ठीक है, ये serious violation of the law, उस समय सीरियस वायलेशन था, क्योंकि कोई चीज़ अगर बन जाती तो उसको तोड़ना ये अपने आप में क्या है, गलत है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला। लेकिन लैंड क्या थी, आ, हिन-, उनकी थी, हिंदू की, तो ये था मैटर। कुल मिलाकर के सॉल्व नहीं होने आ रही थी, फिलहाल तो सॉल्व हो चुका है। डिवोटीज मतलब जो डिवोटीज होते हैं, समर्थन देते हैं of the temple in their moment of the celebration should not be unmindful of the past. ये कह रहे हैं कि देखिए डिवोटीज ऑफ द टेम्पल, जो टेम्पल के डिवोटी हैं, भक्त हैं, ठीक है, देयर मोमेंट, उनके जो मोमेंट है सेलिब्रेशन का है, should not be unmindful of the past, कि जो पास्ट की बातें हैं, कैसी हैं, पास्ट की बातें हैं, उनसे उन्हें दूर रखना चाहिए। फिलहाल तो सेलिब्रेशन का मूड है या फिर सेलिब्रेशन ही करना चाहिए, माइंड नहीं करना चाहिए। पास्ट की बातें जो हुई वो हुई, अब जैसा चल रहा है फिलहाल वैसा देखिए। डिवोटीज से इन्होंने ये आह्वान किया। ट्रायम्फलिज्म जो हमारी हम जीत है, ग्रीवेंसेस जो शिकायतें हैं, must give way to reconciliation and harmony, उसे क्या करना, उन्हें हटा देना चाहिए, शिकायतें हैं, और रिकन्सिलिएशन मतलब मेल मिलाप करना चाहिए शांतिपूर्वक, and fear must yield to hope, और जो फियर था पहले अब वो होप में बदल जाएगा धीरे धीरे। उनका क्या मतलब है, फियर होप में बदल जाएगा। पहले डर था कि कहीं ना बन पाएगा मंदिर, अब मंदिर बन गया तो होप में हो गया। टेम्पटेशन लुभाना, to use the same template of settling contest over the places of the worship must be abandoned immediately. कि टेम्पटेशन मतलब लुभाने वाली बात है, to use same template, same template मतलब पहले थे कि बोलते थे कि हम राम मंदिर बनाएंगे यहाँ पे, और ठीक है वहाँ पे बहस छिड़ जाती थी। Settling contest over places of the worship must be abandoned, कि इस तरह की बातें अब, अ, मंदिर में होना ये ठीक नहीं है, उचित नहीं है इस तरह की बातें करना, इसे तुरंत ही क्या कर देना चाहिए, अबंडन कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। फिलहाल एक मंदिर है और मंदिर की तरह ही इसे रखें, क्योंकि मंदिर में तो कोई भी आ जा सकता है। Seeking to settle historical grievances can trigger unpredictable social force and risk national unity. देखिए सीकिंग का मतलब ढूंढना किसी चीज़ को, ये चाहना, टू सेटल हिस्टोरिकल ग्रीवांसेस जो पुरानी इतिहास वाली शिकायतें हैं, कैन ट्रिगर, ये शुरू हो सकता है अनप्रिडिक्टेबल, जिसको हम बोल भी नहीं सकते, बता भी नहीं सकते, ऐसी चीज़ें अनप्रिडिक्टेबल होती हैं। Social force risk national unity, अगर हम पुरानी शिकायतों को लेकर के, पुरानी चीज़ों को लेकर के चलेंगे तो ऐसा हो सकता है कि समाज में रिस्क हो जाए, कैसा, सोशल, अ, सोशल नेशनल यूनिटी का, यानी कि सामाजिक यूनिटी या मा-, अभी मिलाव है ना, एकता चल रही है, तो वो शायद टूट सकती है, इसलिए पुरानी बातों को हमें भूलना होगा। Mister Modi himself noted this fact, उन्होंने खुद ही ये नोट किया, while appreciating the relative ease with which the temple was built after the Supreme Court verdict in 2019, कि मिस्टर मोदी ने खुद ही ये सारी चीज़ें बताई उन्होंने और अप्रिशिएट किया उन्होंने रिलेटिव केस, जो इसे रिलेटिव केस है, which temple was built after the Supreme Court verdict 2019, कि 2019 का सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, उसके अकॉर्डिंग क्या बनाया गया, ये पूरा टेम्पल बनाया गया। आगे देखिए, in the making of the present day politics the past is often use to malleable the material. देखिए कि in the making of the present day, कि आज जो सेलिब्रेशन का डे है, ठीक है, सेलिब्रेशन चल रहा है, कि पॉलिटिक्स में क्या है कि past in the often used as a malleable material, कि उसे हमेशा निंदनीय, पास्ट को हमेशा निंदनीय तौर पे इस्तेमाल किया जाता था और इस्तेमाल करके पॉलिटिक्स में गेन करने की कोशिश की जाती थी, ठीक है, वो भी नहीं करना है। अब करना क्या है, एकदम मस्त रहना है, एकदम भगवान राम में, ठीक है। It can surely be deployed for the purpose of the foregoing unity and create harmony instead of accentuating differentiate, differences.
इन्होंने बोला क्या, देखिए कि जितने भी पहले पास्ट की बातों को शिकायत के रूप में लेते थे ना, ये बोला था अगले सेंटेंस में, अब इसमें देख लीजिए इसका एकदम फिट बैठेगा। It can surely deployed for the purpose of forging unity. अब इसे हमें इस्तेमाल करना है, फॉर्जिंग का मतलब बनाना है, यूनिटी का मतलब एकता, कि देश के अंदर एकता बनाना है, एंड क्रिएटिंग हार्मनी, देश के अंदर क्या बनाना है, एकता बनाना है और हार्मनी क्रिएट करनी है। इंस्टेड ऑफ एसेंचुएटिंग, एसेंचुएटिंग का मतलब जोड़ देना, किस चीज़ पर, डिफरेंसेस पर। हमें जो मतभेद बने हुए हैं अपने देश के अंदर लोगों में, समाज में, उन पे जोर नहीं देना है, केवल हार्मनी पे जोर देना है कि क्या मेल मिलाप बैठ जाए, ठीक है, सब लोग एक शांतिपूर्वक लाइफ स्पेंड करें और प्रोग्रेस पे काम करें। The wisdom of statecraft is making the right choice. और इन्होंने बोला क्या है कि the wisdom of the statecraft, जो स्टेट क्राफ्ट है यानी राज तत्व एक तरीके से राज को चलाने की, उसकी जो समझदारी है ना, मेकिंग राइट चॉइस, केवल हमें राइट चॉइस करने में ही दिखानी चाहिए, या फिर राइट चॉइस लेने में या करने में ही स्टेट क्राफ्ट की समझदारी दिखानी चाहिए। यानी कि जो स्टेटमैन है, यानी कि जितने भी सीएम होते हैं या राजनीतिक पार्टियाँ होती हैं, उनको सही चॉइस, चीज़ें चॉइस करने में अपनी बुद्धि लगानी चाहिए या दिखानी चाहिए। तो ये था आज का एडिटोरियल। आई होप सो आपने एंजॉय किया होगा। इसकी बुक ऐप कैसी लगी, ठीक है, और कितनी हेल्पफुल है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। पीडीएफ ज़रूर ले लें आप, ठीक है, कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है, और इसमें कितने वर्ड आपको याद थे ये भी बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.